संज्ञा विकार, लिंग। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको लिंग की पहचान करना सिखाऊँगी। चलिए इसे चित्र और कुछ वाक्यों की सहायता से समझते हैं। बच्चों, इस चित्र में आप देख रहे हैं, माली पौधा लगा रहा है, मालिन फूल तोड़ रही है, लड़का गेंद से खेल रहा है, लड़की रस्सी कूद रही है, माताजी चाय बना रही हैं, पिताजी अखबार पढ़ रहे हैं। इन वाक्यों में माली, लड़का तथा पिता संज्ञा शब्द द्वारा इनके पुरुष जाति के होने का पता चल रहा है तथा मालिन, लड़की और माता संज्ञा शब्द से इनके स्त्री जाति के होने का बोध हो रहा है। तो बच्चों, इस प्रकार संज्ञा के जिस रूप से उसके पुरुष जाति या स्त्री जाति के होने का पता चलता है, उसे लिंग कहते हैं। यानी कि लिंग से ये जाना जाता है कि व्यक्ति, प्राणी या वस्तु स्त्री है या पुरुष। अब लिंग के भेदों को जानते हैं। बच्चों, लिंग के दो भेद होते हैं। लिंग का पहला भेद है पुल्लिंग। बच्चों, जिन शब्दों से पुरुष जाति का बोध होता है, उन्हें पुल्लिंग कहते हैं। जैसे, मोर नाच रहा है। इस वाक्य में मोर शब्द द्वारा उसके पुरुष जाति के होने का पता चल रहा है। एक और उदाहरण देखते हैं। धोबी कपड़े धो रहा है। इस वाक्य में धोबी संज्ञा शब्द से उसके पुरुष जाति के होने का पता चल रहा है। इसलिए बच्चों, मोर तथा धोबी पुल्लिंग है। लिंग का दूसरा भेद है स्त्रीलिंग। बच्चों, जिन शब्दों से स्त्री जाति का बोध होता है, उन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे, मोरनी घूम रही है। इस वाक्य में मोरनी संज्ञा शब्द द्वारा उसके स्त्री जाति के होने का पता चल रहा है। एक और उदाहरण देखते हैं। धोबिन कपड़े सुखा रही है। इस वाक्य में धोबिन संज्ञा शब्द से उसके स्त्री जाति के होने का बोध हो रहा है। इसलिए इन वाक्यों में मोरनी तथा धोबिन शब्द स्त्रीलिंग हैं। अब लिंग की पहचान करना सीखते हैं।
बच्चों, प्राणीवाचक यानी कि सजीव संज्ञा शब्दों के लिंग की पहचान उनकी शारीरिक रचना द्वारा होती है, जैसे लड़का, लड़की, आदमी, औरत, बूढ़ा, बुढ़िया, बैल, गाय, चूहा, चूहिया, शेर, शेरनी आदि। इन शब्दों में लड़का, आदमी, बूढ़ा, बैल, चूहा, शेर पुल्लिंग है तथा लड़की, औरत, बुढ़िया, गाय, चूहिया, शेरनी स्त्रीलिंग है। बच्चों, प्राणीवाचक संज्ञा शब्दों में कुछ शब्द सदा पुल्लिंग रहते हैं, जैसे तोता, खरगोश, गीदड़, जिराफ, गेंडा, भालू आदि। इन्हें स्त्रीलिंग बनाने के लिए इनके आगे मादा जोड़ दिया जाता है, जैसे मादा तोता, मादा जिराफ, मादा खरगोश, मादा गीदड़, मादा गेंडा, मादा भालू आदि। कुछ शब्द सदा स्त्रीलिंग रहते हैं, जैसे गिलहरी, चमगादड़, कोयल, मक्खी, चील, मछली आदि। इन स्त्रीलिंग शब्दों को पुल्लिंग बनाने के लिए इनके आगे नर लगा दिया जाता है, जैसे नर गिलहरी, नर चमगादड़, नर कोयल, नर मक्खी, नर चील, नर मछली आदि। बच्चों, कुछ शब्द स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों रूपों में प्रयोग किए जाते हैं, जैसे डॉक्टर, टीचर, राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, मैनेजर, पत्रकार, पंच, फोटोग्राफर आदि। संज्ञा के विकार ख, वचन। वचन, बच्चों, वचन का अर्थ है संख्या। इन वाक्यों को पढ़िए। मेज पर पुस्तक रखी है। मेज पर पुस्तकें रखी हैं। घोड़ा दौड़ रहा है। घोड़े दौड़ रहे हैं। यहाँ पुस्तक और घोड़ा शब्द संख्या में एक होने का संकेत दे रहे हैं। पुस्तकें और घोड़े शब्द संख्या में एक से अधिक होने का बोध करा रहे हैं। संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेक होने का बोध होता है, उसे वचन कहते हैं।
वचन के भेद। बच्चों, वचन दो होते हैं, एक वचन और बहुवचन। संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके एक होने का बोध होता है, उसे एक वचन कहते हैं, जैसे पंखा, तितली, दवा आदि। संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके एक से अधिक होने का बोध होता है, उसे बहुवचन कहते हैं, जैसे पंखे, तितलियाँ, दवाएँ आदि। आइए बच्चों, अब हम वचन बदलने के कुछ नियम जानें। आ का ए बनाकर। एक वचन, बहुवचन। बेटा, बेटे, भैंसा, भैंसे, रुपया, रुपए, पत्ता, पत्ते, खिलौना, खिलौने, दरवाज़ा, दरवाजे, भौरा, भौरे, पंखा, पंखे, केला, केले, महीना, महीने, चूहा, चूहे, घोंसला, घोंसले, बगीचा, बगीचे, मोहल्ला, मोहल्ले, कमरा, कमरे, पौधा, पौधे, मुर्गा, मुर्गे, कपड़ा, कपड़े, चेहरा, चेहरे, बाजा, बाजे, बस्ता, बस्ते। आ के बाद ए जोड़कर। कथा, कथाएँ, सेना, सेनाएँ, शाखा, शाखाएँ, महिला, महिलाएँ, योजना, योजनाएँ, बालिका, बालिकाएँ, कक्षा, कक्षाएँ, हवा, हवाएँ, कन्या, कन्याएँ, आवश्यकता, आवश्यकताएँ, माता, माताएँ, भाषा, भाषाएँ, कविता, कविताएँ, प्रार्थना, प्रार्थनाएँ, पाठशाला, पाठशालाएँ। इ ई का इया बनाकर। नीति, नीतियाँ, मूर्ति, मूर्तियाँ, नदी, नदियाँ, छुट्टी, छुट्टियाँ, खिड़की, खिड़कियाँ, मिठाई, मिठाइयाँ, तितली, तितलियाँ, जाति, जातियाँ, रीति, रीतियाँ, बोली, बोलियाँ, झोपड़ी, झोपड़ियाँ, गलती, गलतियाँ, रोटी, रोटियाँ, कहानी, कहानियाँ, त्रुटि, त्रुटियाँ, रुचि, रुचियाँ, चींटी, चींटियाँ, कली, कलियाँ, दवाई, दवाइयाँ, डाली, डालियाँ, गोली, गोलियाँ। या का या बनाकर। गुड़िया, गुड़ियाँ, बिटिया, बिटियाँ, लुटिया, लुटियाँ, चूहिया, चूहियाँ, बुढ़िया, बुढ़ियाँ, खटिया, खटियाँ। अ से ए बनाकर। बात, बातें, पुस्तक, पुस्तकें, गाय, गायें, किरण, किरणें, बारात, बारातें, राह, राहें, बहन, बहनें, नहर, नहरें, भैंस, भैंसें, झील, झीलें, याद, यादें, बाह, बाहें, दुकान, दुकानें, किताब, किताबें, आँख, आँखें, दीवार, दीवारें, सड़क, सड़कें, पलक, पलकें। कुछ शब्द सदा एक वचन के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। हस्ताक्षर, प्राण, आँसू, बाल, बारिश, दूध, पानी, सोना। आदर देने के लिए भी बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। दादाजी सो रहे हैं। प्रधानाचार्य भाषण दे रहे हैं।